नमस्कार अफ्राव का स्वायात है यूटूब चैनल कॉमर्फेनांस पर रिटेल इंवेस्टर्स हमेंसा पेवी सेर के पीछे भागते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि अगर वो छोटे सेर में इंवेस्ट करेंगे क्योंकि उसके लॉस्ट भूग करके लिकलते हैं पाला कंडिशन यह हो गया बिजनेस फेलिवर या कंपरेट गवार्नेंस की वज़े से यह कंपनी खेल होके इस लेवल तक कहुंसती है दुसरा कारण है अगर कोई नई कंपनी स्टॉक मार्केट में अपना लिस्टिंग कराती है तो फंडमेंटली वो काफी कमजोर होती है या वो अनोल होती है और इन कंपनी का मार्केट कैपिटल भी ज़्यादा नहीं होता है और ये हमेशा possibility बनी रगती है कि वो छोटे से जटके को भी कमपनी जेल नहीं पाएगी और तूटके almost खतम हो जाती है जिसकी वज़य से उसके share में growth नहीं दिख पाता है लेकिन मैं बात करने वाला हूँ Tata Group से belong करने वाले Tata Power के बारे में जिसके तीन बड़े कारण में बताऊंगा कि आने वाले future में ये multi backer बनेगा और मैं आपसे ये वादा नहीं ये डावा कर रहा हूँ कि अगर आप इसमें 5-10 साल invested रहते हैं तो ये आपको multiple return देने की छमता रखता है ये तीन बड़े reasons क्या है Tata Power fundamentally कितना strong है इन सब को जानने के लिए start करते हैं ये वीडियो आगे पर इसके पहले मैं बताना चाहूंगा fundamentally कुछ strong sales पर मैंने वीडियो बना रखा है जैसे दिपाग नाइट्राई, Tata Chemicals, LCL जिनका future prospect काफी सांधार है अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उन सब के लिंक मैंने description box में डाल दिया है वहाँ से जाकर जरूर देखें जिसमें मैंने इन companies का fundamental analysis का रखा है और साथे future का prospect share का रखा है अब हम बात कर लेते हैं Tata Power के बारे में फिचर में ये multi burger बनेगा और अपने investors को multiple return देगा ऐसा मुझे विश्वास है इसके पाहला कारा है Tata Power electrical vehicle charging solution में इंडिया का leader बने वाला है और लेरी Tata Power इस दिशा में काम स्टार्ट कर चुका है और बहुत सारे station का construction ये स्टार्ट कर चुका है और साथी इस फिल्ड में अपने business expansion को लेकर काफी aggressive नजार आ रहा है और मुझे पूर विश्वास है आने वाले time में सबसे ज्यादा charging station Tata Power के पास ही होगा Tata Power का जो current plan है उसके इसाथ से किसी का home हो, office हो, mall हो, hotels हो, retail outlets हो या public places जो हर जगे अपना charging station बनाते जा रहा है Electrical vehicle का future इंडिया में क्या होने वाला है ये किसी को बताने के ज़रूरत नहीं है हम सभी जानते हैं इंडिया का future भी electrical vehicle ही होने वाला है क्योंकि petroleum पदार के हमारी dependency कम हो इसके लिए Indian government भी बहुत सारे छूट, बहुत सारे subsidies ऐसे product को दे रही है जो electrical vehicle related या तो product मनाती है या इस business से जुड़ी हुई है चुकि Tata Power already इस प्लेट में काफी आगे बढ़ चुकी है इनका expansion plan भी काफी अच्छा है और इनका current business model है वो भी काफी संदार है इनका management aggressive है, इनका target बहुत बढ़ा है इस निए EV charging solution में Tata Power number one रहेगा ऐसा मैं फिलाल दाले के सदकार सकता हूँ और जब भी कोई company किसी fleet में market leader बनती है उसके share में भारी उच्छाल होता है हम सभी जानते हैं क्योंकि business growth हो या sales growth हो उसका सीधा impact company के profit पर पढ़ता है और जब भी कोई company अच्छा profit कर दी है तो उसका impact उसके share price बर भी पढ़ता है अगर देखा जा तो Tata Power के share का जो current market price है यह हर retail investor effort कर सकता है क्योंकि अभी भी यह double digit में है आने वाले recent future में यह triple digit में पहुँचेगा यह मुझे विश्वास है और हो सकता है कर आप 5-10 साल इसमें stay करते हैं तो यह 4 digit में भी पहुँच जाए अब देखते हैं दूसरा reason जिसकी वज़े से मुझे लगता है Tata Power के share में punk लगने वाले हैं दोस्तों हम सभी देखते हैं आ रहे हैं Indian government के एक बहुत बड़ा focus green energy पर है इसलिए वो solar energy पर काफी कुछ डाव लगा रहा है और इसको support कर रहा है और आने वाले काई में solar के तुरू ही हम लोग को बिजली मिले और solar plant के मद्यम से ही maximum बिजली का उत्पादन किया जाए ये भी संभव है क्योंकि Indian government इसको काफी support कर रही है और इसे बहुत सारे project निकाल रही है solar को बढ़ावा देने के लिए maximum solar plant लगाए जाएंगे आने वाले future में और इसमें Tata Power को बहुत बढ़ा benefit मिलेगा ये भी guaranteed है यानि अगर solar energy को बढ़ावा मिलता है तो निश्चीती Tata Power को उसमें बहुत बढ़ी इससेदारी मिलने वाली है और हाल फिलाली Tata Power को बहुत बढ़ा project ना order मिला है NTPC से जिसका value करीब 1200 करोर रुपया है NTPC से जो Tata Power को project मिला है इस project में Tata Power को 320 MW का plant set करना है और आने वाले time में Tata Power को ऐसे बहुत सारे project मिले ऐसी संभावना है क्योंकि solar plant इंडिया में अभी बहुत बढ़ने वाले हैं और उसमें एक बहुत बढ़ा हिस्सेदारी Tata Power को रहेगा क्योंकि अगर background देखे Tata Power का तो इसका successful background रहा है इस field में और हम इस screen पर देख सकते हैं यह बहुत सारे large project past में execute कर चुका है अगर कुछ example हम यहाँ पर लेना चाहें 150 MW का आयना जो अनादपूर में बना था 50 MW का कासरपूर जो केरला में बना था 56 MW का green core 30 MW का solar power plant जो लपंगा उडिसाम बना था 105 MW का floating solar project जो कयाम कुलम में बना है फिलाल यह under implementation है और आने वाले टाइम में इसका भी execution कम्प्लीट हो जाएगा इसके अलावा recent past में Tata Power ने बहुत बढ़ा auction भी जीता है इस field में जो गुजरात वारा conduct किया गया था और यह 400 MW का project है जो बिल्ड किया जाएगा डॉलेडा solar park में तिसरा बड़ा reason है जिसकी basis पर मैं का सकता हूँ Tata Power काने वाले future में अच्छा कासा growth और expansion होने वाला है आप और हम सभी देख रहे हैं Central Government or यह State Government or जो भी सरकारी companies है उसमें बहुत बड़ा हिस्सा यह private company को sell करते जा रही है जिसकी वज़ा से Tata Power ने 51% का इसने कभी हासिल किया TP Western or इसाइड distribution limited और TP Southern or इसाइड distribution limited में सायद आप नहीं समझ पा रहे हैं इसलिए मैं बताना चाहूंगा जितने भी विजली का distribution होता है across the India maximum holding state government की होती है लेकिन अब state government उसमें बहुत बड़ा हिस्सा private companies को sell करते जा रही है इसलिए URSA government ने अपने business distribution में बहुत बड़ा stake sell किया जिसकी वज़ा से Tata Power ने URSA government के अंडर में चलने वाली जो power distribution होता है उसमें बहुत बड़ा stake ले लिया है और आने वाले time में के वाल उरिसा में ही यह नहीं होने वाला है पूरे इंडिया में होने वाला है और state by state अब देखेंगे जितने भी state governments है देरे देरे अपना हिस्सा वो private companies को sell करेंगे state government power distribution में अपने हिस्सा sell करते जा रही है उसका बहुत बड़ा कारान है state government हो या central government हो इनको बहुत loss हो रहा है जिसकी वज़य से वो अपने state sell करते जा रहा है Tata power उसमें बहुत बड़ा player बनके उबरेगी ऐसा मुझे विश्वास है और जो भी power distribution का business है उनमें इनका बहुत बड़ा हिस्सेदारी होने वाला है आप समझ सकते हैं power distribution कितना ज़्यादा है इंडिया में और इसका business कितना बड़ा है और इस sector में Tata power लीडर बनने वाला है और निश्ची तो इसके business में अच्छा खासा growth देखने को मिलेगा और जब Tata power का business expansion होगा निश्ची तो उसका impact इसके share पर भी पड़ेगा यह है तीन में कारण जिसके business पर मैं कर सकता हूँ Tata power का future काफी अच्छा राने वाला है इसलिए आप इस share को consider कर सकते हैं buy करने के लिए अब हम देख लेते हैं Tata power का fundamental कैसा दिख रहा है और current time में इसके share को खरेना चाहिए या नहीं इसके लिए मैं आप लोगों को लेके जाना चाहूँगा Ticketate के website पर मैं आ चुका हूँ Ticketate के website पर जहांपर हम देख सकते हैं Tata power company limited का current market price चल रहा है यह 89 प्या 25 पैसा चल रहा है चुकि stock market में गिरावट का दोर जारी है और यह जो data दिया हुआ है 25 जन्वरी का है जिस दिन stock market almost 1% के आसपास डाउन आ लेकिन इसके share में मामली गिरावट देखने को मिलती है यह मात तरफ 0.18% है investment checklist देखे तो Tata power का intrinsic value green zone में है यानि जो Tata power share का current market price है इसके सभाविक value से कम है दोसरा returns versus empty rates इसका rate zone में है क्योंकि तब न electrical vehicle के बारे में ज्यादा चर्चा होती थी न इसके charging station के बारे में चर्चा होती थी और ना ही green energy पे government के इतना ज्यादा focus हुआ करता था इसलिए share न अच्छा return नहीं दिया है अगर पिछले कुछ सालों का record देखा जाए तो लेकिन जिस industry से कमपनी आती है उसका current status देखे या future का prospect देखे तो निश्ची थी आपको भी संदार लगेगा जिसके basis पर मैं सका सकते है कि Tata power का भी future का भी अच्छा राण्यवाला है Tata power ठिक ठक dividend देती है इसलिए ये green zone में है entry point B सही है इसलिए ये green zone में है यानि अगर आप चाहें फिलाल तो इसमें entry ने सकते हैं इसमें low rate flag है और ये भी green zone में है यानि ये company ASM या GSM list में नहीं है Tata power meet cap से आने वाली company है इसका current market cap 25 या 320 करोर के आसपास है ये share low risk में trade होता है और nifty से comparison में इसकी volatility 1.58 times होता है इस share का PE ratio गी अभी अच्छा दिख रहा है और ये फिलाल 21.07 है जो कि अच्छा माना जाता है अगर किसी share का PE ratio 20 के आसपास चल रहा होतो अगर हम इस share का forecast देखे जिसमें analyst अपना opinion share करते हैं तो आपक 18 analyst ने अपना opinion share कर रखा है जिसमें 89% analyst का माना है कि इस share को buy करना चाहिए आगर बढ़ते हो हम देख लेते हैं Tata Power का holding patterns कैसा है December 2020 के record के इसाथ से इसमें promoter की holding 46.85% है mutual fund की holding 11.36% है DIs की holding 12.07% है FIs की holding 12.43% है और retail investors की holding फिलाल 17.27% है इस data के basis परवकर सकते हैं mutual funds और DIs जो या FIs जो उनका trust बना हुआ है इस company में और उनको भी ऐसा विश्वास है कि आने वाले टाइम में Tata Power अच्छा करने वाला है जिसकी वज़ासे वो अपना अच्छा कासा holding इसमें बनाए हुए है पिछले 6 महिना का record अगर देखा जाए तो इसमें 9.64% promoters ने अपनी holding बढ़ाई है Tata Power almost dead free company है और इसके promoters की holding भी place नहीं है यहाँ पर एकलोता red mark है जिसमें बताया जा रहा है कि पिछले 3 महिना में mutual fund ने अपना stake इसमें 1.08% कब किया है लेकिन positive चीज़ यहाँ पर यह भी है कि पिछले 3 महिना में FIIs ने अपनी holding को 1.59% बढ़ाया है यारी पिछले 6 महिना का data देखे तो यहाँ पर promoters ने अपनी holding बढ़ाया 9.64% और FIIs ने holding अपना 1.59% बढ़ाया है जोकि negative point में mutual fund ने अपना holding 1% कब किया है किसी भी कमपनी में promoter हो FIIs और DIs और अगर holding बढ़ाता है तो निश्ची दी वो company के लिए अच्छा संकेत मना जता है दोस्तों यह रहाँ Tata Power Company Limited का analysis और इसका future prospect detail उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसलिए like के बटन प्रेश करके अपनों के साथ इसको share करें इस वीडियो में इतना ही अगर आपको मेरा काम पसंद आता है और चैनल को आप तक subscribe नहीं किये हैं लास्ट एक वीडियो देखने के लिए धन्यबाद चैनल